Hi guys, I hope you all are doing great. हम लोग बात करें हमारे Daily Current Affairs सेशन की, जो सुबह चार बजे अवेलेबल हो जाता है हमारे दोनों चैनल्स Pinnacle और फ्रंटियर आईएएस पर। आज की तारीख है 10 December 2022। दोनों चैनल्स को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को जरूर प्रेस करना है ताकि हमारी आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। हमारी दो वेबसाइट्स हैं S S C G L Pinnacle dot com और बलजीत ढाका डॉट कॉम। साथ ही साथ for daily videos, PDF and monthly magazine आप हमारे टेलीग्राम हैंडल्स फ्रंटियर आईएएस और S S G L Pinnacle online को ज्वाइन जरूर करें। स्टार्ट करेंगे प्रीवियस क्विज के साथ। मैंने आपसे पहला क्वेश्चन पूछा था कि किस शहर को भारत का पहला गोल्ड एटीएम मिला? करेक्ट आंसर था हैदराबाद। और दूसरा क्वेश्चन पूछा था कि राष्ट्रीय सांख्यिकी आयोग के अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? करेक्ट आंसर था राजीव लक्ष्मण करंदीकर। स्टार्ट करेंगे, फर्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य सरकार ने स्वास्थ्य सेवा की आसान पहुंच के लिए एशिया का पहला ड्रोन डिलीवरी हब लॉन्च किया? करेक्ट आंसर है मेघालय। डिटेल्स देख लो। तो स्टार्टअप टेक ईगल के साथ साझेदारी में मेघालय सरकार ने एशिया के पहले ड्रोन डिलीवरी हब और नेटवर्क का अनावरण किया है, जिसका उद्देश्य राज्य में लोगों के लिए स्वास्थ्य सेवा तक सार्वभौमिक पहुंच प्रदान करना है। इस परियोजना का उद्देश्य एक समर्पित ड्रोन वितरण नेटवर्क का उपयोग करके राज्य के विभिन्न क्षेत्रों में दवाओं, नैदानिक नमूनों, टीकों, रक्त और रक्त घटकों जैसी महत्वपूर्ण आपूर्ति को जल्दी और सुरक्षित रूप से वितरित करना है। पहली आधिकारिक ड्रोन उड़ान ने जैंगजल सब डिविजनल अस्पताल से उड़ान भरी, जो हब के रूप में कार्य करेगा और 30 मिनट से भी कम समय में पडेल डोबा प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र में दवाइयां पहुंचाई, अन्यथा सड़क मार्ग से ढाई घंटे लगते हैं। बात करें मेघालय की तो इसकी कैपिटल है शिलोंग, सीएम है कॉनराड संगमा, गवर्नर है BD Mishra, additional charge. Next question है, किस दक्षिण अमेरिकी देश को हाल ही में अपनी पहली महिला राष्ट्रपति मिली है? करेक्ट आंसर है पेरू। डिटेल्स देख लो। तो दक्षिण अमेरिकी देश पेरू ने हाल ही में एक महत्वपूर्ण राजनीतिक उथल-पुथल देखी है। पेड्रो कैस्टिलो पर महाभियोग चला और उन्हें गिरफ्तार कर लिया गया और 60 वर्षीय वकील दीना बोलुआर्टे देश की पहली महिला राष्ट्रपति बन गई हैं। बाजारों के लिए पेरू में संकट महत्वपूर्ण हो सकता है क्योंकि यह आर्थिक सहयोग और विकास संगठन के 2020 के आंकड़ों के अनुसार दुनिया के तांबे के निर्यात का लगभग 15% बनाता है। यहाँ तस्वीर में देख लीजिए।
बात करें पेरू की तो इसकी कैपिटल है Lima, currency Peruvian sol. Next question है, राष्ट्रीय लघु उद्योग निगम लिमिटेड ने हाल ही में किस कंपनी के साथ समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं? करेक्ट आंसर है वॉलमार्ट। डिटेल्स देख लो। तो वॉलमार्ट वृद्धि कार्यक्रम एमएसएमई को सेवाएं प्रदान करने के लिए राष्ट्रीय लघु उद्योग निगम लिमिटेड और Walmart global sourcing India private limited के बीच एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए गए। इस समझौता ज्ञापन के माध्यम से एनएसआईसी एमएसएमई को एनएसआईसी योजनाओं और अन्य सेवाओं का विस्तार करने में सक्षम होगा, जो विभिन्न वृद्धि कार्यक्रमों में भाग लेंगे। इसके अलावा एमएसएमई को एनएसआईसी द्वारा प्रस्तावित विभिन्न अवसरों के तहत कार्यशील पूंजी प्राप्त करने, थोक खरीद सहायता आदि के विभिन्न लाभों का लाभ मिलेगा। एमओयू 2030 तक एमएसएमई को 2 ट्रिलियन डॉलर मूल्य के निर्यात तक पहुंचाने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस संस्थान के शोधकर्ताओं ने सिंधुजा एक नाम का एक ओशन वेव एनर्जी कन्वर्टर विकसित किया है? करेक्ट आंसर है आईआईटी मद्रास। डिटेल्स देख लो। तो आईआईटी मद्रास के शोधकर्ताओं ने एक ओशन वेव एनर्जी कन्वर्टर विकसित किया है, जो समुद्री तरंगों से बिजली उत्पन्न कर सकता है। इस उपकरण का परीक्षण नवंबर 2022 के दूसरे सप्ताह के दौरान सफलतापूर्वक पूरा किया गया था। उत्पाद का नाम सिंधुजा एक रखा गया है, जिसका अर्थ है समुद्र से उत्पन्न। सिस्टम एक फ्लोटिंग बॉय, एक स्पर और एक इलेक्ट्रिकल मॉड्यूल है। ये पॉइंट आपको ध्यान रखना है कि जैसे ही वेव अप डाउन मूव करती है, उसी के साथ बॉय भी अप डाउन करता है। डिवाइस को तमिलनाडु के तूतीकोरिन के तट से लगभग 6 किलोमीटर दूर 20 मीटर की गहराई वाले स्थान पर तैनात किया गया था। यह उपकरण अगले तीन वर्षों में समुद्र की लहरों से एक मेगावाट बिजली पैदा करने का लक्ष्य रखता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बीबीसी की 100 सबसे प्रभावशाली महिलाओं की सूची में किस अभिनेत्री को शामिल किया गया है? करेक्ट आंसर है प्रियंका चोपड़ा। डिटेल्स देख लो। तो ब्रिटिश ब्रॉडकास्टिंग कॉरपोरेशन ने दुनिया की 100 सबसे प्रभावशाली महिलाओं की सूची प्रकाशित की है और इसमें राजनीति, विज्ञान, खेल, मनोरंजन और साहित्य जैसे कई क्षेत्रों की महिलाओं को शामिल किया गया है। इस सूची में चार भारतीय भी शामिल हैं। अभिनेत्री प्रियंका चोपड़ा जोनस, लेखिका गीतांजलि श्री, इंजीनियर और अंतरिक्ष यात्री सिरीशा बंदला और सामाजिक कार्यकर्ता स्नेहा जवाले। वार्षिक सूची अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर महिलाओं की उपलब्धियों का जश्न मनाती है। जमीनी स्तर के स्वयं सेवकों से लेकर वैश्विक नेताओं तक और बीबीसी द्वारा साक्षात्कारों, वृत्तचित्रों और सुविधाओं की एक समर्पित श्रृंखला के माध्यम से दुनिया भर में महिलाओं के अनुभवों पर ध्यान केंद्रित करने के लिए इसका उपयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य के मुख्यमंत्री ने एक अलग दिव्यांग विभाग की स्थापना की घोषणा की? करेक्ट आंसर है महाराष्ट्र। डिटेल्स देख लो।
तो महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे ने घोषणा की है कि राज्य अलग अलग विकलांग व्यक्तियों के कल्याण के लिए 1143 करोड़ रुपए के फंड आवंटन के साथ एक अलग दिव्यांग विभाग स्थापित करेगा। श्री शिंदे ने कहा कि सरकार ने नए विभाग के लिए 2063 पद सृजित किए हैं। उन्होंने कहा कि महाराष्ट्र ऐसा विभाग रखने वाला पहला राज्य है। उन्होंने कहा कि इस अलग मंत्रालय के लिए सचिव स्तर के अधिकारी होंगे। यह राज्य में दिव्यांग लोगों के कल्याण के लिए सभी कदम उठाएगी। बात करें यहाँ पर महाराष्ट्र की, तो इसकी वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स में आता है Ajanta Ellora caves, Elephanta caves, Victorian Gothic and Art Deco ensembles, Mumbai. National park में आता है Sanjay Gandhi national park, Gugamal national park, Tadoba national park. Maharashtra की कैपिटल है मुंबई, गवर्नर है भगत सिंह कोश्यारी, इसके सीएम है एकनाथ शिंदे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आरबीआई की मौद्रिक नीति समिति ने रेपो दर को किस दर तक बढ़ाया है? करेक्ट आंसर है 6.25%। डिटेल्स देख लो। तो भारतीय रिजर्व बैंक के गवर्नर शक्तिकांत दास की अध्यक्षता वाली छह सदस्यीय मौद्रिक नीति समिति के फैसले की घोषणा की गई है। इस साल लगातार पांचवी बढ़ोतरी में आरबीआई की मौद्रिक नीति समिति ने रेपो दर को तत्काल प्रभाव से 35 आधार अंकों से बढ़ाकर 6.25% कर दिया है, जिससे ऋण महंगा हो गया है। अगस्त 2018 के बाद से अब नीतिगत दर उच्चतम स्तर पर है। आरबीआई ने आवास वापस लेने यानी विड्रॉल ऑफ अकोमोडेशन पर अपने नीतिगत रुख को बनाए रखा है। एमपीसी की अगली बैठक 6 से 8 फरवरी 2023 के दौरान निर्धारित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सार्क चार्टर दिवस कब मनाया जाता है? इसका करेक्ट आंसर है 8 दिसंबर। डिटेल्स देख लो। तो दक्षिण एशियाई क्षेत्रीय सहयोग संगठन यानी सार्क चार्टर दिवस हर साल 8 दिसंबर को मनाया जाता है। इस दिन 1985 में समूह के पहले शिखर सम्मेलन के दौरान ढाका में सार्क चार्टर को अपनाया गया था। इस वर्ष क्षेत्रीय समूह की 38वीं वर्षगांठ है। ढाका बांग्लादेश में आयोजित पहले सार्क शिखर सम्मेलन में सार्क देशों के नेताओं या बांग्लादेश, भूटान, भारत, मालदीव, नेपाल, पाकिस्तान और श्रीलंका सरकार के प्रमुखों द्वारा चार्टर पर हस्ताक्षर किए गए थे। सार्क मेंबर्स का एम है कि रीजन में स्टेबिलिटी, पीस और प्रोग्रेस को प्रमोट किया जाए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस बैंक ने वित्तीय सुरक्षा पर ईएजी विजेता पुरस्कार जीता? करेक्ट आंसर है बैंक ऑफ बड़ौदा। डिटेल्स देख लो।
तो 6 दिसंबर 2022 को राज्य के स्वामित्व वाले बैंक ऑफ बड़ौदा ने 10 अक्टूबर 2022 को सोची रूस में आयोजित वित्तीय सुरक्षा के अंतर्राष्ट्रीय ओलंपियाड में ईएजी विजेता पुरस्कार प्राप्त किया। मनी लॉन्ड्रिंग और आतंकवाद का मुकाबला करने वाले यूरेशियन समूह ईएजी एक एफएटीएफ प्रकार का क्षेत्र है, जिसमें भारत सहित नौ सदस्य शामिल हैं। नौ देश बेलारूस, चीन, कजाकिस्तान, किर्गिस्तान, भारत, रूस, ताजिकिस्तान, तुर्कमेनिस्तान और उज्बेकिस्तान है। ईएजी एफएटीएफ का एक सहयोगी सदस्य है। लास्ट क्वेश्चन है आज के सेशन के लिए, निम्नलिखित में से कौन भारत का 77वां शतरंज ग्रैंड मास्टर बन गया है? करेक्ट आंसर है आदित्य मित्तल। डिटेल्स देख लो। तो 16 वर्षीय आदित्य मित्तल स्पेन में चल रहे एक टूर्नामेंट के दौरान भारत के 77वें शतरंज ग्रैंड मास्टर बन गए हैं। मुंबई के खिलाड़ी जिन्होंने तीन जीएम मानदंड हासिल किए थे, ने स्पेन में चल रहे एलो ब्रिगेड ओपन टूर्नामेंट के छठे दौरे के दौरान 2500 एलो अंक का आंकड़ा पार कर लिया। उन्होंने यह उपलब्धि हासिल करने के लिए स्पेन के नंबर एक फ्रांसिस्को वेलेजो पॉन्स के खिलाफ खेल ड्रॉ किया। ये लास्ट पॉइंट इंपॉर्टेंट है। भरत सुब्रमण्यम, राहुल श्रीवास्तव, प्रणव वी और प्रणव आनंद के बाद आदित्य मित्तल 2022 में जीएम खिताब हासिल करने वाले पांचवें भारतीय बन गए हैं। यह उन्हें तस्वीर में देख लीजिए। क्विकली बात कर लेते हैं आज के सेशन की समरी की। तो हेल्थ केयर के इजी एक्सेस के लिए एशिया का पहला ड्रोन डिलीवरी हब मेघालय ने लॉन्च किया। साउथ अमेरिकन कंट्री पेरू को अपनी पहली फीमेल प्रेसिडेंट मिली है। National small industries corporation limited ने वॉलमार्ट के साथ एमओयू साइन किया। Ocean wave energy converter Sindhuja one को डेवलप किया आईआईटी मद्रास के रिसर्चर्स ने। बीबीसी की hundred most influential women list में शामिल किया गया प्रियंका चोपड़ा को। महाराष्ट्र सरकार ने एक सेपरेट दिव्यांग डिपार्टमेंट के एस्टैब्लिशमेंट के अनाउंसमेंट की। आरबीआई की मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी ने रेपो रेट को रेज किया है तो 6.25 परसेंट। सार्क चार्टर डे 8 दिसंबर को मनाया जाता है। फाइनेंशियल सिक्योरिटी पर ईएजी लॉरेट अवार्ड जीता बैंक ऑफ बड़ौदा ने और इंडिया के सेवेंटी सेवेंथ चेस ग्रैंड मास्टर बने हैं आदित्य मित्तल। बात कर लेते हैं आज के सेशन के क्विज फॉर द डे के। आपका पहला क्वेश्चन है, कतर में फीफा विश्व कप 2022 ट्रॉफी का अनावरण कौन करेगा? और आपका दूसरा क्वेश्चन है, कोलंबिया में भारत तोलन विश्व चैंपियनशिप में किसने रजत पदक जीता? दोनों क्वेश्चंस हमारे प्रीवियस सेशन से हैं, इनके आंसर नहीं आएगा तो उनको चेक कर लेना। दोनों चैनल्स को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को जरूर प्रेस करना है ताकि हमारी आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। हमारी दोनों वेबसाइट्स और टेलीग्राम हैंड्स को ज्वाइन जरूर करना है। Thank you so much. I see you in my next session.